So hello guys, welcome back to our new and another video. So guys, अगर आपके भी फ़ोन में कुछ इस टाइप से ऐड पॉपअप्स ऐड आते हैं, पूरे होम स्क्रीन कवर हो जाता है इन ऐड से, तो इन Ads को हम कैसे हटा सकते हैं, इसको हटाने की स्पेशली मैं थ्री स्टेप्स बताने वाला हूँ, जिसको फॉलो करके आप अपना होम स्क्रीन का एड्स बंद कर सकते हैं। सो गाइस, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। So hey guys, welcome back to our new and another video. So guys, मैं प्रदीप राजवाड़ा और आप देख रहे हैं हमारा Pradeep 0.44 YouTube channel. So guys, आज आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने होम स्क्रीन में आने वाले पॉपअप्स Ads को कैसे बंद सकते हैं। सो गाइस, होता क्या है कि हम अपने फ़ोन में को यूज़ करते रहते हैं और अचानक से कोई भी एक ऐड आता है और हमारे पूरे होम स्क्रीन को कवर कर लेता है पूरी ऐड से। उसको अगर हम लोग क्लिक करके कट करने की कोशिश भी करते हैं तो हमें अपनी वेबसाइट पे वो लिंक कर देता है, वो अपने अप, किसी भी वेबसाइट में वह पहुंचा देता है। सो इस ये ऐड स्पेशली दो तीन प्रकार के होते हैं जो बार बार हमारे होम स्क्रीन में आते रहते हैं और हम इस ऐड से परेशान हो चुके हैं गाइस। सो गाइस, अगर आप भी इन ऐड से परेशान हो चुके हैं तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, वीडियो को बिना स्किप किए, तो ही आप अपने होम स्क्रीन में आने वाले Ads को बंद कर पाएंगे। सो गाइस, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सो गाइस, इसके लिए सिंपली से आपको अपने सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको गूगल का ऑप्शन एक मिल जाता है। यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ। यहाँ पे आप कहीं पे आपको सेटिंग में गूगल के ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं मेरा एक गूगल का ऑप्शन है, वहाँ पे आपको गूगल के ऑप्शन में चले जाना है। यहाँ पे गूगल में टच करने के बाद यहाँ पे आपको देख सकते हैं एक Ads का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। सो गाइस, यहाँ पे होता क्या है, यहाँ पे Ads वाले को यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन मिला हुआ है, इसको हम लोग इनेबल करके रखते हैं। ये हमारा अभी तो चालू में बंद किया था, लेकिन ये आपका चालू रहेगा। अगर आपके फ़ोन में Ads आते हैं तो ये आपका चालू रहेगा। सो गाइस, इसको आपको सिंपली से बंद कर देना है। सो गाइस, क्या होता है यहाँ पे आपको किसी भी अदर वेबसाइट को आप परमिशन दे देते हैं कि वो आपके होम स्क्रीन में Ads चला सके, तो इसको आपको ऑफ करके रखना है। सो इसके बाद आपको सिंपली से बैक आ जाना है। सो गाइस, सेकेंड ट्रिक के लिए सिंपली से आपको फिर से सेटिंग वाले ऑप्शन को क्लिक कर लेना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको सर्च बार में जाना है और यहाँ पे सर्च करना है ऐड, ऐड ऐप्स। यहाँ पे आपको ऐड ऐप्स लिखेंगे तो यहाँ पे add apps to home screen यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है, इसको आपको क्लिक कर देना है। सो गाइस, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं add apps to home screen. यहाँ पे आप जो ऐड, जो अदर ऐप्स हैं, ऐप्स के Ads हैं, वहाँ पे आपको उनको परमिशन दे के रखे हुए हैं कि वे आपके होम स्क्रीन पर ऐड चला सकें। सो गाइस, इसको सिंपली से आपका चालू रहता है, इसको बंद कर लेना है। सो गाइस, इसके बाद फिर से आपको बैक आ जाना है, जितने भी बैकग्राउंड में ऐप चल रहे हैं उसको क्लियर कर देना है।
सो गाइस इसके बाद सिंपली से आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। So guys Chrome browser open करने के बाद आपको Home Screen पे चले जाना है। सो गाइस Home Screen में आने के बाद यहाँ पे जो एरर दिख रहा है यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है थ्री डॉट पे। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। सो गाइस यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पे मिल जाएगा आपको एक साइट सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। सो गाइस यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा। सिंपली से आपको यहाँ पे देख सकते हैं नोटिफिकेशन के एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे देख सकते हैं नोटिफिकेशन के ऑप्शन मिला है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो गाइस यहाँ पे आने के बाद जितने भी आप किसी भी वेबसाइट को यहाँ पे परमिशन दिए रहते हैं वो यहाँ पे इस परमिशन देते हैं, इसीलिए वहाँ पे आपके Home Screen में ऐड उसकी वजह से भी आते हैं। ज़्यादातर देखा जाए तो ऐड यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र में आप परमिशन किसी वेबसाइट को देते हैं, इसीलिए आपका Home Screen में ज़्यादातर ऐड चलते हैं। सो गाइस इसको सिंपली आपसे आप डिलीट कर देना है। सो गाइस यहाँ पे आपको रिमूव कर दें, जितनी भी हैं सबको आपसे आपको रिमूव कर देना है। तो इसलिए मैं यहाँ पे रिमूव कर देता हूँ। तो गाइस यहाँ पे रिमूव करने के बाद यहाँ पे जितना भी ब्लॉक किए हैं उनको भी आपको रिमूव कर देना है। सो गाइस चलिए एक एक करके हम रिमूव कर देते हैं। सो गाइस यहाँ पे रिमूव करने के बाद सिंपली से आपको यहाँ पे जो नोटिफिकेशन वाला ऑप्शन है इसको आप बंद भी कर सकते हैं। सिंपली से आप बंद कर देंगे तो यहाँ पे जो नोटिफिकेशन ही नहीं आएगा। फिर गाइस के बाद आपको बैक आना। सो गाइस यहीं पे आप देख सकते हैं एक कुकीज़ के एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। कुकीज़ में क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे साइट will allow normally, मतलब जितने भी आपके जो साइट्स हैं वहाँ पे सबको कुकीज़ अलाउड है, मतलब वहाँ पे जितने भी Ads हैं वहाँ पे सबको आपके Home Screen में देखने के लिए अलाउड है। वहाँ पे आपकी इसका जितना भी साइट्स हैं जिसको आपने परमिशन दिया था उसका पूरा भी नोटिफिकेशन आपके Home Screen पर आएगा। सो गाइस यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं ब्लॉक थर्ड पार्टी कुकीज़ का एक ऑप्शन मिलता है। जितने भी थर्ड पार्टी कुकीज़ हैं वहाँ पे आपको ब्लॉक हो जाएंगे। इसको आपको चा-, इसको यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे इसको चालू कर देना है। सो गाइस यहाँ पे करने के बाद सिंपली से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पे आपको देख सकते हैं कि Ads का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। सो गाइस यहाँ पे जो Ads है यहाँ पे आपको इनेबल रहेगा, तो यहाँ पे ये चालू रहता है। आप अगर आपके फ़ोन में Ads आ रहा है तो सिंपली से गाइस इसको फिर आपको बंद कर देना है। सो गाइस यहाँ पे बंद करने के बाद आपका सेवेंटी नाइन परसेंट यहाँ पे कुकीज़, मतलब आपका जो Home Screen में आने वाला ऐड बंद हो जाएगा। सो गाइस यहाँ पे आने के बाद आपको सो इस यहाँ पे आपको देख सकते हैं popups and popups and recover का एक ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। सो गाइस यहाँ पे पॉपअप जो आपके Home Screen में पॉपअप्स ऐड आते हैं स्पेशली हंड्रेड परसेंट इसी के वजह से ही आते हैं। सो गाइस इस यहाँ पे आपको इसको बंद कर देना है। सो गाइस यहाँ पे बंद करने के बाद आपका वन हंड्रेड वन परसेंट आपका ऐड बंद हो जाएगा। सो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं आपको जितना भी मैं आपको सेटिंग बताया हूँ उनको सारे सेटिंग्स को आपको करना है। इसके बाद आपके जो Home Screen में Ads आ रहे हैं वो सारे ही बंद हो जाएंगे। सो गाइस यही था कुछ बेसिक सेटिंग जो कि मैं आपको बताने चाहता था। अगर आपको ये जो आपका अगर Home Screen में Ads बंद नहीं हुआ है तो आपको नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको क्लिक करना है और वहाँ पे अपना सारा जो भी डाउट है उसको आपको आ, पूछना है मेरे से, मैं आपका हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। सो गाइस अभी तक तो मैं आप अगर आप आपको जितना ही ट्रिक बताया है उसके हिसाब से अगर आप उनको फॉलो किया है तो वहाँ से आपका हंड्रेड परसेंट जो कि Ads है वो बंद हो गया होगा। सो गाइस I hope कि आपको समझ में आया होगा। सो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं इससे इंटरेस्टिंग नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।